अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं ये वाले बढ़िया से bread chicken pockets. बहुत ही आसानी से घर पर बन जाते हैं। दिखने में आप देख सकते हैं कितने प्यारे लग रहे हैं, लेकिन हाँ, सिर्फ दिखने पर मत जाइएगा, टेस्ट में उससे ज़्यादा ऑसम और डिलिशियस लगते हैं। तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी chicken pockets बनाते हैं ब्रेड के। चलिए दो ब्रेड लें और इन्हें पहले तो कट्ठे काट लें। आप चाहें तो एक साथ रखकर काट सकते हैं, मैं अलग-अलग सेपरेटली काट रही हूँ। और जब आप काट लें इकट्ठे तो दोनों ब्रेड को एक के ऊपर एक रखें और उसे बेल लीजिए, उलट-पलट करके ऐसे चारों ओर से अच्छे से बेल लीजिए। जब बेल लें तो कटोरी लीजिए स्टील की और इस तरीके से प्रेस करेंगे तो आपको एक गोल शेप यानी कि गोल आकार मिल जाएगा। जो साइड का कटआउट है वो हटा दीजिए और ये आपको मिल गया एक ब्रेड का ये पैकेट। तो इसी तरीके से मैं सारे कट्ठे निकाल दी हूँ ब्रेड के और पहले बेल लेती हूँ दो-दो करके और उसके बाद स्टील की कटोरी से उसको गोल शेप का इस कदर आकार देकर आप समझिए ना, अ, छः सात पैकेट इस कदर ये जो ब्रेड के हैं बना लीजिए और इन्हें ऐसे साइड पर रख दीजिए। अब एक बाउल के अंदर एक अंडे को फोड़कर डाल दीजिए, एक डेढ़ टेबलस्पून जितना दूध डाल लीजिए, थोड़ा सा नमक चुटकी भर, बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और ये जो हमने ब्रेड का पैकेट बना के रखा है, उलट पलट करते हुए अच्छे से लोटिए अंडे के अंदर, मिक्सचर के अंदर, और बहुत अच्छे से ब्रेड क्रम्ब से इसे चारों ओर से वेल कोट कीजिए, आगे पीछे से भी अच्छे से वेल कोट कीजिए। बहुत अच्छे से वेल कोट चारों ओर से हो जाए तो इसे साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से सारे ब्रेड को अ, ये अंडे और ब्रेड क्रम्स में अच्छे से वेल कोट कर लीजिए। हम चाहें तो डायरेक्टली फ्राई कर सकते हैं हाँ, हमारे ब्रेड को, लेकिन उस सूरत में क्या होता है ना, जब आप फ्राई करते हो ब्रेड को तो बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएंगे। मैं यहाँ ब्रेड को साइड पर रख देती हूँ और अभी पहले मैं चिकन का कर लेती हूँ, फ्राइंग प्रोसेस बाद में करूँगी। एक फ्राई पैन के अंदर थोड़ा सा, ज़्यादा मत डालिएगा, थोड़ा सा ही तेल डालिए, एक छोटा चाय का चम्मच लहसुन बारीक कटा हुआ डालकर फास्ट आंच पर उसे एक मिनट तक फ्राई कीजिए। जब एक मिनट हो जाए तो ये मैंने वन फोर्थ के जी यानी कि ढाई सौ ग्राम चिकन बोनलेस है, चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से धो लिया था। मैं यूजुअली, अम, थाई पोर्शन लेती हूँ, आप ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। और मैंने पतली पतली स्ट्रिप्स की है, आप देख सकते हैं, आप छोटे छोटे पीस कर सकते हैं। इन्हें फास्ट आंच पर बार बार चलाते हुए फ्राई कर लीजिए। तब तक फ्राई कीजिए जब तक चिकन का कलर चेंज नहीं हो जाता। नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार। मैं एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, आप आधा भी डाल सकते हैं। मैं आधा छोटा चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ, आप एक भी डाल सकते हैं छोटा चाय का चम्मच। और एक छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर डाल दीजिए, मिक्स कर लीजिए। और ये मसाले के साथ चिकन को फास्ट आंच पर भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक है ना इसका पानी नहीं सूख जाता हमारे चिकन का। जब पानी सूख जाए और हल्का हल्का आपको लगे कि चिटक रहा है तो इसमें आप चाहें तो वन फोर्थ कप डाल सकते हैं। मैं यहाँ आधा कप पानी डाल रही हूँ। और पानी डालने के बाद इसे एक बार चला लीजिए और इसे उबाल आ जाने दीजिए। इसमें जब उबाल आ जाए तो स्लो आंच करके इसे ढक कर धीमी आंच पर पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक चिकन नहीं गल जाती और पानी नहीं सूख जाता। चिकन हो रही है, क्विकली एक सॉस बना लेते हैं। चार टेबलस्पून भरकर mayonnaise एक प्याले में डाल दीजिए, दो टेबलस्पून टमाटर सॉस भी डाल दीजिए, वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर और एक दो ड्रॉप ही मैं इसके डाल रही हूँ विनेगर के। आप नींबू का रस डाल सकते हैं, चुटकी भर नमक लगे तो ही डालिएगा और एक टेबलस्पून चिली सॉस डालकर बहुत अच्छे से मिक्स करके ये जो एक mayonnaise sauce है इसे साइड पर रख दीजिए। चलिए कुछ देर बाद ये देख सकते हैं आप चिकन हो चुकी है और सूख भी चुका है पानी। अच्छा, अब इसमें मैं डाल देती हूँ ना लॉन्ग स्ट्रिप्स करे हुए प्याज, एक मीडियम साइज की प्याज थी और तीनों कलर की मैंने शिमला मिर्च डाली है लंबी लंबी काट कर, आधी आधी ही डाली है तीनों। अच्छा, आप अब जो काटने का जो है ना वो आप आपके हिसाब से बारीक बारीक भी काट सकते हैं, मैंने लंबे लंबे स्लाइस करके डाले हैं। अच्छा, अब इसमें थोड़ा सा मैं काली मिर्चों का पाउडर डाल देती हूँ और चुटकी भर नमक डाल देती हूँ। वैसे आप नमक ध्यान से डालिएगा क्योंकि आगे हम सोया सॉस भी डाल रहे हैं ना, तो इस समय आप नमक स्किप कर सकते हैं। हाँ, अच्छा, अब इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। दो छोटे चाय के चम्मच सोया सॉस डाल दीजिए, मेरा ज़्यादा डार्क वाला नहीं है, लाइट वाला है। और इसे मिक्स कर लीजिए। चूल्हा देख सकते हैं आप स्लो पर ही रखा हुआ है और एक चीज स्लाइस डाल दीजिए और इसे ढक कर स्लो आंच पे आधे एक मिनट तक पकने दीजिए या तब तक पकाएं जब तक ये चीज़ मेल्ट नहीं हो जाती। बस आधे मिनट में तो हो जाएगी। जब आधा मिनट हो जाए तो इसे खोल लीजिए और चीज़ मेल्ट हो जाए तो इसे इस तरीके से मिक्स कर लीजिए और चूल्हे को कर दीजिए बंद। तो हमने सारी प्रिपरेशन कर ली है। अब हम आते हैं वो जो साइड पर हमने रखे हैं ब्रेड के पैकेट्स बनाकर, अब उसकी ओर चलते हैं। अब तेल फास्ट आंच पर गरम कर लीजिए, अच्छा गरम हो जाए तो मीडियम आंच कर कर ये जो हमारे ब्रेड पॉकेट्स हैं ये एक डाल देती हूँ मैं। चूल्हा मीडियम पर है और इसे हल्का सा उलट पलट करते जाएं और इसे आप बार बार ऐसा प्रेस भी करेंगे ना तो ये देखिए अच्छा खासा पूरी की तरह फूल गया ना। बस इसे लाइट गोल्डन ब्राउन होए तक इन्हें फ्राई कर लीजिए। जब लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसे निकाल कर नितार कर आप छन्नी के ऊपर रख दीजिए, टिश्यू पेपर के ऊपर मत रखिएगा नहीं तो सौगी हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से गोल शेप आया क्योंकि हमने दो को मिक्स किया है ना, हमारे दो ब्रेड मिक्स हैं, तो ये इसके लिए फूल कर दूसरा वाला ब्रेड अपने आप दो ब्रेड अलग हो सेपरेट हो रहे हैं। अच्छा, मैंने दो एक साथ डाले हैं। अब जब आप डालते हो ना सेकेंड और थर्ड टाइम तो क्या होता है ना, थोड़े से ये ब्रेड जल्दी लाल हो जाते हैं। तो क्या कीजिए, मीडियम से स्लो कर दीजिए। स्लो और मीडियम के बीच में जो होता है ना उस पर रखिएगा, तो उसे ज़रा फूलने के लिए टाइम लगता है। अगर तो ऐसा ना हो कि फूले ना और आपका डार्क कलर हो जाए, तो ऐसा है कि उसे टाइम भी दीजिए, स्लो से मीडियम का आंच के दरमियान रखिए तो फूल भी जाएंगे और कलर भी चेंज होगा तब तक। तो चलिए ये सारे बन चुके हैं। इसे बीच में इस तरीके से छुरी की मदद से काट लीजिए। तो ये हमारे बन गए हैं पॉकेट्स। इसी तरीके से सारों को काट लीजिए और साइड पर रख दीजिए।
अब आया एकदम एक्साइटिंग पार्ट। एक ब्रेड का ये पीस लीजिए जो पॉकेट हम जिसका बनाए हैं, एक लीजिए और ये जो mayonnaise याद है हमने बनाई थी वो लीजिए और ये लगाते जाइए ब्रेड के ऊपर अंदर। ये देखिए ऐसे चारों ओर लगा दीजिए अच्छे से। और अब इसके अंदर आप डाल दीजिए एक छोटा सा टुकड़ा इसका लेटस का, बढ़िया लगेगा। और ये जो चिकन प्रिपेयर करी हुई आप चाहें तो थोड़ी गर्म कर सकते हैं, वो लगा दीजिए। फिर से आप थोड़ा mayonnaise डालिए, फिर से थोड़ा सा चिकन डालिए और ये बन गया हमारा एक chicken pocket. आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है माशाल्लाह। इसी तरीके से आप एक एक करके सारे बनाते जाएं और इन्हें साइड पर रखते जाएं। ये देखिए फिर से मैं आपको बता देती हूँ, आप फिर से देख लीजिए। अच्छा, हरी मिर्ची तो मैंने डाली नहीं है, लेकिन लाल मिर्ची का पाउडर या जो भी स्पाइस है अपने स्वाद अनुसार ये रेसिपी में डालिएगा। और हाँ, जो भी ऑर्डर है मैंने मेरे हिसाब से ऑर्डर प्लेसिंग किए, जैसे पहले मैंने ये बना लिया, फिर ब्रेड का बनाया, फिर पहले चिकन बना ली, लेकिन ये सारा टोटली आपके ऊपर है, आपको जैसे पहले बनाना है, जो चीज़ पहले बनानी है आप बना सकते हैं। तो चलिए इसी तरीके से मैंने सारे बना लिए हैं और ये देख सकते हैं अब कितने खूबसूरत लग रहे हैं। लेकिन हाँ, ये धोखे में मत रहिएगा कि सिर्फ ये खूबसूरत लग रहे हैं, ये उतने ही डिलीशियस है, उन इनफैक्ट उससे ज़्यादा जितने खूबसूरत लग रहे हैं ना उससे ज़्यादा डिलीशियस है ये माशाल्लाह, इतने टेस्टी है। तो ज़रूर बनाइएगा और खाइएगा और मज़ा भी आएगा आपको बनाने के लिए और खाने में भी आएगा इंशाल्लाह। और इसी तरीके से मैंने क्विक इजी रमज़ान की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की, आप लोगों के लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहां चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।